नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके चैनल ग्रीन ट्रेडर में। और मुझे पता है आज काफ़ी बेसब्री से इंतज़ार कर रहे होंगे, मुझे अभी से ही मैसेज आने शुरू हो गए हैं कि आज चाय पे चर्चा मिस नहीं होनी चाहिए। तो ठीक है, अभी टाइम हुआ है आपका सात बज के ग्यारह मिनट और चाय की चर्चा की शुरुआत करते हैं दोस्तों। यूएस का जो फ्यूचर है बिल्कुल फ्लैट है, कुछ ज़्यादा खास उसमें हलचल है नहीं। तो मतलब जो दो दिन जो न्यूज़ फैली है उसका कोई इतना पैनिक अभी यूएस का फ्यूचर अभी फ़िलहाल नहीं दिखा रहा है। Then take थोड़ा बहुत डाउन है, पंद्रह बीस पॉइंट, मतलब फ्लैट है बेसिकली। जो यूएस मार्केट का फ्यूचर है वो फ्लैट है। आपका निक्केई भी पूरा फ्लैट है, पर निक्केई का अगर आप चार्ट देखेंगे जापानीज़ मार्केट का, 26,800 अगर ब्रेक होता है, 26,800 अगर ब्रेक होता है तो नीचे 300-400 पॉइंट के पूरे घर खुल जाते हैं। फिर ये लेवल रिटेस्ट होंगे नीचे वाले 26,500, 400, 26,200। तो 26,800 बहुत ही इंपॉर्टेंट लेवल है। एट, एट हंड्रेड, एट हंड्रेड फिफ्टी का जो जोन है, ठीक है, निक्के के मार्केट में बहुत इंपॉर्टेंट है। तो ब्रेकडाउन टाइप आ जाएगा। तो पूरा वर्ल्ड मार्केट फ्लैट ही है। हैंगसेंग थोड़ा सा ठीक ठाक डाउन है, एक परसेंट के लगभग आप कह सकते हैं, 200 पॉइंट। और चाहे कोरियन मार्केट तेज़ है भैया, सब कुछ तेज़ है बाबू भैया। बाकी तो चाइनीज़ मार्केट तेज़ है, लगभग आधा परसेंट ठीक ठाक। और जर्मन का फ्यूचर नीचे की तरफ है, ठीक है। बाकी तो इटली शिटली के हैं ये, इसमें कुछ ज़्यादा खास है नहीं। अपना मार्केट सेवनटीन वन फोर्टी चलिए, और एस जी एक्स Nifty दस मिनट पीछे चलता है तो ये भी सत्रह एक सौ पचास के लगभग आ जाएगा। ध्यान से सुनिएगा दोस्तों, सबको देखने से पहले एक बार बॉन्ड यील्ड भी देख लेते हैं कितनी है। ये तो टू से ऊपर चल रही थी, ये टू से नीचे कब आई, काफ़ी नीचे आ गई भैया, two point zero five nine से सपोर्ट पे है। चलिए देखते हैं, आज ये अपने मार्केट की चर्चा करते हैं, थोड़ी सी ध्यान से सुनिएगा सब कुछ जो मैं बोलूँगा, ठीक है, क्योंकि आपको करनी है ट्रेडिंग। आज आप उतरोगे तो लपेट दिए जाओगे अगर समझोगे नहीं ध्यान से कि करना क्या है। अगर अभी देखो खुलेगा कहाँ, सबसे इम्पोर्टेंट बात वो है, ओपन कहाँ होगा, सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ वो है। अगर 17,170 इसके नीचे ओपन होता है, सत्रह हज़ार एक सौ सत्तर इसके नीचे ओपन होता है, तो भैया आपको एकदम ठोकना तो नहीं है, एकदम नहीं ठोकना है। आपने देखना है सत्रह हज़ार दो सौ क्रॉस करता है कि नहीं, ठीक है, 17,200 क्रॉस करता है कि नहीं। सत्रह हज़ार दो सौ के नीचे ही बना रहता है, पाँच दस मिनट वहीं पे रेंगता रहता है। Then आप लगाइए 17,220 को एसएल और सत्रह हज़ार दो सौ के आसपास से करिए सेल।
ठीक है, ये आपका पॉइंट नंबर वन। दूसरा, खुलता इसी के आसपास है और नीचे 120 को ब्रेक कर देता है, देन करिए अगेन सेल, दोबारा सेल करिए। ठीक है, आपके टारगेट है 17,080, 17,050 और 17,040। ब्रेक होना चाहिए जो लास्ट वीक का लो था 17,043, अगर वो ब्रेक होता है तो फर्दर आपको 50-60 पॉइंट और मिल सकते हैं, 30 से 40 तो मिल ही सकते हैं। ठीक है, तो मैं वही कह रहा हूँ, बहुत डिपेंड करता है कि ओपन कहाँ पे होगा। क्या पता ओपन ही 17,200 के ऊपर हो, तो वहाँ पे खेला बिल्कुल अलग है, फिर 17,200 पे होगा तो ठीक है। वहाँ पे फिर आपको देखना है 17,200, अ, क्या कहते हैं 40 के ऊपर तो क्रॉस नहीं करता, 17,240 को तो क्रॉस नहीं करता। तो एक लेवल जो फिर लक्ष्मण रेखा रहेगा वो है 17,270। अगर 17,200 के ऊपर ओपन होता है और थोड़ा सा पुल बैक लेता है तो 17,270 नहीं टापना चाहिए, फिर सेल नहीं है, फिर सेल बिल्कुल नहीं है, 17,270 के नीचे ही सेल है। ठीक है, तो अभी 2 घंटे है भाई खुलने में, तो अभी सात बज के पंद्रह मिनट ही हुई है, ध्यान रखिएगा। रहना थोड़ा सा सेल साइड, सेल साइड की तरफ ही है, बाई साइड की तरफ बिल्कुल नहीं रहना है जब तक मैं कोई फ्रेश वीडियो बना के ना बोलूँ। ठीक है, अब भी अगर किसी का दिमाग मतलब ना काम करे तो मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ। 9:15 पे मार्केट खुलता है, ठीक है, गैप डाउन होगा, इसमें तो कोई शक नहीं है, गैप डाउन होना चाहिए। 9:20 तक आप कुछ मत करो, 5 मिनट की कैंडल बनेगी, चार्ट को 5 मिनट के कैंडल पे शिफ्ट कर लो, वो 5 मिनट की कैंडल का लो कटेगा, 5 मिनट की कैंडल का जो लो होगा, एक हॉरिजॉन्टल लाइन डालना, उसके नीचे ही अगर Nifty रहता है, ठीक है, उसी को ऐसे लगा के ठोक दो। क्या बोला मैंने, 5 मिनट की कैंडल बनने दो, उसका लो मार्क करो, उसका हाई मार्क करो, उसके लो के नीचे ही अगर Nifty रहता है आप सेल साइड बैठे रहो, ठीक है। और उस 5 मिनट की कैंडल का अगर Nifty हाई ब्रेक करता है ऊपर की तरफ तो आप सी बाई कर लेना, बस। ये सबसे सिंपल फॉर्मूला है गैप अप गैप डाउन को प्ले करने का। गैप डाउन हो, 5 मिनट की कैंडल बनने दो, हाई मार्क करो, लो मार्क करो, लो के नीचे रहे पुट बाई करके खेलो, लो के और हाई के ऊपर रहे सी बाई करके खेलो। वो 5 मिनट के जोन में Nifty कहीं भी रहे कुछ मत ध्यान दो, ठीक है। तो इस चीज़ पे ध्यान देना। सेम, सेम चीज़ आपकी BANKNIFTY में भी आप अप्लाई कर सकते हो, पर BANKNIFTY में ध्यान से सुनिए मैं क्या बता रहा हूँ। Thirty eight thousand three hundred sixty, thirty eight thousand three hundred sixty या 350 ही लगा लीजिए आप राउंड फिगर में, ये लेवल टूटा और BANKNIFTY इसके नीचे रुक गया, तो BANKNIFTY आपको नीचे thirty eight thousand, thirty seven thousand और thirty six thousand eight hundred तक के लेवल दिखा सकता है। Sorry, thirty seven thousand eight hundred, thirty eight thousand three fifty टूटा तो नीचे की तरफ आपके टारगेट ओपन हो जाएंगे तीन सौ से चार सौ पॉइंट के। ट्रेल करते रहिएगा, थर्टी सेवन थाउजेंड एट हंड्रेड तक दिखा सकता है, पर ये गैप अप गैप डाउन ही ओपन होगा। तो गैप डाउन ओपन होगा तो ध्यान दीजिएगा, ठोक देना thirty eight thousand three fifty screen पे नहीं आना चाहिए, उसके नीचे ही रहे, सेल करिए। आपके टारगेट है thirty seven thousand eight hundred, thirty seven thousand five hundred, thirty seven thousand three hundred and fifty, thirty seven thousand three hundred and fifty टूटा जो पिछले वीक का लो था तीन सौ, तीन सौ पच्चीस, तो वीकली चार्ट पर ट्वेंटी एम में ब्रीच कर देगा और आपको और नीचे की तरफ टारगेट दिखेंगे। और आज की क्लोजिंग बहुत इंपॉर्टेंट होनी चाहिए। चलिए वो आफ्टरनून वीडियो में चर्चा कर लेंगे क्लोजिंग वगैरह के। जो मैंने बताया है उसको ध्यान से समझिए और उसको ही फॉलो करिएगा, ठीक है। चलिए, thank you very much.